तो भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि यदि आपके भी मोबाइल फ़ोन में battlegrounds mobile India game में यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन शो नहीं कर रहा है, मतलब कि आपके भी मोबाइल फ़ोन में 1.6 का अपडेट नहीं आया हुआ है, तो आपको क्या करना है, आज की इस वीडियो में हम आपको तीन तरीके बताने वाले हैं। यदि आप इन तीनों तरीकों का यूज करोगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि आपके मोबाइल फ़ोन में भी battlegrounds mobile India game में 1.6 का अपडेट आ जाएगा और यहां पर अपडेट का ऑप्शन शो होने लगेगा। तो चलिए बिना कुछ देरी किए हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको बता देते हैं। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो सबसे पहला तरीका कौन सा है, यहाँ पर आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपकी जो आईडी होती है आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको दूसरे नंबर पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अपडेट्स अवेलेबल, तो यहाँ पर आपको सी डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखना है कि battlegrounds mobile India game आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर यदि अपडेट का ऑप्शन आ जाता है तो अच्छी बात है। यदि यहाँ पर भी आपको battlegrounds mobile India game देखने को नहीं मिलता है तो आपको दूसरा तरीका यूज़ करना है। तो उसके लिए यहाँ से आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद आपको सेटिंग्स में चले आना है और यहाँ पर आपको ऐप्स मतलब कि देख लेना है। यहाँ पर आपको एक ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पर ऐप्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दूसरे नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है प्ले स्टोर। जैसे कि मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ प्ले स्टोर। सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर डाटा, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर सबसे पहले आपको क्लियर कैच करना है। क्लियर कैच करने के बाद आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और वहां पर आपको battlegrounds mobile India game search करना है। यदि अपडेट आ जाता है तो अच्छी बात है, यदि फिर भी आपको अपडेट नहीं देखने को मिलता है तो यहाँ से आपको क्लियर कैच और क्लियर डाटा दोनों कर देना है। उसके बाद आपको देखना है कि battlegrounds mobile India game में अपडेट आ जाएगा। यदि अपडेट का ऑप्शन अभी भी आपको शो नहीं करता है तो आपको क्या करना है, तो भाइयों उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको battlegrounds mobile India game की ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आना है। मतलब कि यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप कर लेना है battlegrounds mobile India dot com. जैसे ही आप टाइप करके सर्च करोगे यहाँ पर आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं दो। यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर लिखा हुआ है download on the app store और यहाँ पर लिखा हुआ है get it on Google Play. तो यहीं पर आपको एक ऑप्शन शो होने लगेगा अपडेट नाउ.
तो भाइयों, जैसे ही battlegrounds mobile India game में कोई भी अपडेट आता है तो वो लोग सबसे पहले अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर इंफॉर्मेशन दे देते हैं। तो जैसे ही battlegrounds mobile India game में 1.6 का अपडेट आता है तो वो लोग यहाँ पर आपको सबसे पहले बता देंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दे देंगे अपडेट नाउ। आप जैसे ही उस पर क्लिक करोगे तो आप डायरेक्टली प्ले स्टोर पर पहुंच जाओगे और वहां पर जाकर आप आसानी से battlegrounds mobile India game को अपडेट कर सकते हो। तो भाइयों, जो तरीका मैंने आपको बताया इन तरीकों को आपको कब यूज करना है वो भी आपको देख लेना है। तो भाइयों, अभी battlegrounds mobile India game में अपडेट नहीं आया है, मतलब कि किसी के फ़ोन में भी अभी आपको battlegrounds mobile India game में 1.6 का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। जैसे ही कुछ लोगों के फ़ोन में मतलब कि 1.6 का अपडेट आ जाता है तब आपको इन तीनों चीज़ों को ट्राई करना है। पहले आपको ट्राई नहीं करना है क्योंकि अपडेट जब आया ही नहीं है तो यदि आप इन चीज़ों को ट्राई भी करोगे तो भी आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा अपडेट का। तो इसलिए जब battlegrounds mobile India game का अपडेट आना शुरू हो जाए तब आपको इन तीनों चीज़ों को ट्राई करना है। उम्मीद है आपको भी battlegrounds mobile India game में 1.6 का अपडेट देखने को मिल जाएगा। तो भाइयों, यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। यदि आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर डीएम कर देना या फिर मेंशन कर देना, हम आपके मैसेज का ज़रूर रिप्लाई करेंगे। तो यार तब तक के लिए बाय।